हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आइए क्लास स्टार्ट करते हैं हम किसकी, UP Police के लिए जो भर्ती वैकेंसी आई है 2023 वाली जो है, ठीक है, UP Police के लिए जो है बहुत ही सुनहरा मौका आप लोगों के सामने है। इस मौके को हमको जाने नहीं देना है, ठीक है। दो हज़ार तेईस, 2023 की जो वैकेंसी है, 2024 में आप लोग को के कंधों पे क्या होंगे, वर्दी होनी चाहिए, ठीक। तो एक सीट हमको लेना है, इसके लिए हमको जितना संघर्ष करना होगा उतना करेंगे। आप लोगों को पता ही है Reasoning की जो है, Reasoning के 55 क्वेश्चन आएंगे कम से कम। अगर आप लोग प्रैक्टिस अभी से करना स्टार्ट किए तो 50 अगर यहाँ से ला देते हैं। Hindi मिनिमम मैं मान के चल रहा हूँ 37 क्वेश्चन आते हैं। अगर आप यहाँ से 30 क्वेश्चन लाते हैं, 30 नंबर लाते हैं, ठीक है, तो आपके यहीं से कितने नंबर हो गए, 160 नंबर हो गए, ठीक है। बचा GK GS, GK, GK और Gs, ठीक है, ये कितने हैं, 38 क्वेश्चन है, ठीक है। इन 38 में से मैं बात ज़्यादा से ज़्यादा नहीं मांग रहा हूँ आप लोगों से, आप लोग बस 20 ला दीजिएगा, 20 या 15 भी ला देंगे तब भी आपके बहुत अच्छे स्कोर हो जाएंगे, ठीक है। आपके यहाँ 100 हो गए और आपका मैथ बचा, मैथ में 15 से 20 क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, मैथ में 15 से 20 क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। इसमें आप अगर 8 9 भी ला देंगे तो भी आपके स्कोर इतने बेहतरीन हो जाएंगे कि आपको कोई रोक नहीं सकता है सिलेक्शन लेने से, ठीक है। तो यही टारगेट आपका होना चाहिए। सबसे ज़्यादा आपका मेजर पोर्शन जो है Reasoning, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करिए, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करिए और Hindi पे फोकस करिए, ठीक है। बाकी चीज़ें GK GS कंपलसरी पढ़िए, इन सभी चीज़ों को भी इग्नोर नहीं करना। सिलेक्शन एक चीज़ से नहीं होता, एक सब्जेक्ट से नहीं होता, सारे सब्जेक्ट जो आने के हैं सभी से होता है, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 38 क्या कह रहा है, मैं प्रैक्टिस सेट ही करा रहा हूँ। समझ, शरीर में न्यूनतम व्यास वाली रक्त वाहिका है। शरीर में न्यूनतम व्यास वाली रक्त वाहिका क्या है, जो रक्त को क्या करती है, लेके जाती है, उसे क्या करते हैं, शिरा बोलते हैं। इंग्लिश में इसको वेंस बोलते हैं। धमनी, इंग्लिश में इसको आर्टरी बोलते हैं। केसी, केशिका है या फिर जो है धमनिका है, बताइए कौन सी इसमें जो है न्यूनतम व्यास, जिसका व्यास क्या है बहुत मिनिमम है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, जो रक्त का क्या करती है, वहन करती है, इसको हम लोग केशिका बोलते हैं। क्या बोलते हैं, केशिका बोलते हैं। तो हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। रक्त, ब्लड जो होता है, ब्लड हमारे कितने इसके टाइप्स होते हैं, तो ब्लड जो हमारा 3 होते हैं, कौन कौन सा, एक आरबीसी होता है, ठीक है, एक डब्ल्यूबीसी होता है, एक क्या होता है डब्ल्यूबीसी होता है, एक क्या होता है हमारा प्लेटलेट्स होता है। क्या होता है, प्लेट, प्लेटलेट्स होता है, ठीक है, प्लेटलेट्स होता है, ठीक। डब्ल्यूबीसी क्या होता है, इसका जो है यह इसका निर्माण जो है कहाँ होता है, अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ पे होता है, अस्थि मज्जा में इसका क्या होता है, निर्माण होता है, ठीक है। इसका कार्यकाल कितना होता है, इसका मतलब जीवन काल या कार्यकाल कितना होता है, जीवन तो ये होता है 120 दिन। कितना होता है, 120 दिन होता है, ठीक है। और क्या होता है इसमें, यह इसका कार्यकाल कितना होता है? 120 दिन होता है। और डब्ल्यूबीसी क्या होता है? व्हाइट ब्लड कार्पल्स बोलते हैं, ठीक है। इसका कार्यकाल कितना होता है? 3 से 4 दिन होता है, ठीक है। क्या होता है? 3 से 4 दिन होता है। और ये क्या करता है? ये जो हमारे प्रतिरक्षी तंत्र का क्या करता है? प्रतिरक्षी तंत्र का क्या करता है? प्रतिरक्षी तंत्र के लिए बहुत ही उपयोगी होता है, ठीक है। और प्लेटलेट्स आप लोगों को पता है, जब आपको डेंगू या मलेरिया हो जाता है तो आपकी प्लेटलेट्स क्या हो जाती है? डाउन हो जाती है, ठीक। क्या होती है? डाउन हो जाती है, ठीक। चलिए तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 39। क्वेश्चन नंबर 39 क्या कर रहा है? कौन सा कीटहारी पादप है? कीटहारी का मतलब जो क्या करता है, कीटों को खाता है, उसे बोलते हैं कीटहारी पादप। कीटहारी पादप हमारा नेफ्थनी क्या है? नेफ्थीन्स है, ठीक है। कहाँ? नेफ्थीन्स। ये क्या करता है? एक कीटहारी, ये क्या करता है? कीटों को खा करके अपना जो है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फिक्सी, फिक्सीकरण करता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसको नाइट्रोजन जब नहीं प्राप्त होता तो कीटों का क्या करता है, कीटों को मार के खा जाता है, ठीक। यह जो हमारा कहाँ, हमारे जो भारत में जो ये कहाँ पे पाया जाता है? भारत में यह मेघालय में पाया जाता है। कहाँ पे? मेघालय में। कहाँ पे पाया जाता है? मेघालय में पाया जाता है। मेघालय में कौन सी जनजाति पाई जाती है, इसको बता दीजिए। कौन सी जनजाति पाई जाती है मेघालय में? कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो गारो, गारो जनजातियाँ पाई जाती हैं। गारो, खासी, गारो, खासी, खासी और जयंतियाँ। कौन सी? जयंतियाँ, जयंतियाँ, ठीक है। गारो, खासी और जयंतियाँ क्या हमारी ये जनजातियाँ पाई जाती हैं। यहीं पे गारो, खासी, जयंतियाँ नाम की पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं। मेघालय में एक उमियम नाम की झील है। मेघालय में कौन सी झील है? उमियम, उमियम झील है, ठीक है। उमियम झील है जो भारत की सबसे स्वच्छ झील है, ठीक है। ऐसी झील है जिसमें आप अपनी नंगी आंखों से क्या कर सकते हैं, अगर उसके अंदर कोई चीज़ गिरी हो तो उसको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। भारत की सबसे स्वच्छ झील कौन सी है? तो उमियम झील है। ये कहाँ पे है? मेघालय में स्थित है। मेघालय में एक हमारा मानसीराम पड़ता है। मानसीराम जहाँ भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। कहाँ? मानसीराम, चेरापूंजी, जो कौन सा गारो खासी जयंतिया जो खासी है पहाड़ी पे पड़ता है मानसीराम, वहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होने वाला भारत का सबसे, सबसे अधिक वर्षा कहाँ पे होती है? मानसीराम में होती है। कहाँ पे होती है? मानसीराम। याद रखिए कहाँ पे पड़ता है? मेघालय में, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिएगा, भारत की सबसे स्वच्छ झील कौन सी? उमियम है। कहाँ पे स्थित है? मेघालय में। मेघालय में कौन सी जनजातियाँ पाई जाती हैं? गारो, खासी, जयंतियाँ पाई जाती हैं। मेघालय में और कौन सी पहाड़ियाँ पाई जाती हैं? तो गारो, खासी और जयंतियाँ पहाड़ियाँ, पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं। यहीं पे हमारा नेफ्थीन्स का पौधा पाया जाता है जो क्या है? कीटहारी होता है। क्या होता है? कीटहारी होता है, ठीक। सारा डिटेल से मैंने बता दिया। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे 40, क्वेश्चन नंबर चालीसवां देखिए, गिर वन विख्यात है। गिर वन, तो पहले बता दीजिए गिर वन किसके लिए विख्यात है? सिंहों के लिए, हिरणों के लिए, बाघों के लिए या हाथियों के लिए? तो गिर वन जो हमारा किसके लिए है? तो यह हमारा किसके लिए है? हाथियों, हिरणों, बाघों या सिंहों के लिए। इस क्वेश्चन को आप लोग बताइए। तो यह हमारा किसके लिए? बाघों के लिए जाना जाता है। गिर वन कहाँ पे पाया जाता है इसको बताइए। गिर वन जो हमारा गुजरात में पाया जाता है, ठीक है, गुजरात में पाया जाता है। कहाँ पे? गुजरात में पाया जाता है, ठीक है। गुजरात की राजधानी कहाँ है? तो गांधीनगर है, ठीक। कहाँ पे? गांधी, गांधीनगर है, ठीक है। कहाँ पे? गांधीनगर है, ठीक। गुजरात की शोक, गुजरात की जो शोक नदी किसको कहा जाता है? गुजरात का शोक नदी कौन सी है? गुजरात का शोक नदी किसे कहा जाता है? तो नर्मदा को। नर्मदा को क्यों कहा जाता है? क्योंकि नर्मदा सबसे ज़्यादा क्या लाती है, यहाँ पे बाढ़ लाने का काम करती है, ठीक है। नर्मदा अपना जल कहाँ गिराती है? तो अरब सागर में गिराती है। कहाँ पे गिराती है? अरब सागर में गिराती है। कहाँ गिराती है? अरब सागर में गिराती है।
कच्छ का रन कहाँ पे है बताइए? कच्छ का रन कहाँ पे है? कच्छ का रन कहाँ पे है? कच्छ का रन कहाँ पे? ये भी हमारा कहाँ? गुजरात में ही है। कच्छ का रन कहाँ पे हमारा? ये भी हमारा कहाँ? गुजरात में ही है। कच्छ का रन कहाँ पे? कहाँ पे? ये भी हमारा कहाँ? गुजरात में, ठीक है। कहाँ पे? डांडिया, डांडिया नृत्य, डांडिया नृत्य हमारा कहाँ का है? डांडिया, डांडिया कहाँ पे किया जाता है? ये भी हमारा कहाँ पे? डांडिया हमारा कहाँ पे किया जाता है? ये भी हमारा गुजरात में किया जाता है। डांडिया कहाँ पे किया जाता है? गुजरात में किया जाता है। याद रखिएगा, गुजरात की राजधानी गांधीनगर, इसकी शोक नदी कौन सी है? नर्मदा नदी है। कच्छ का रण कहाँ पाया जाता है? गुजरात में पाया जाता है, जो गधों के लिए जाना जाता है। कच्छ का रण जो गधे, यहाँ पे गधे बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, गधों, गधों के लिए जाना जाता है, ठीक, गधों के लिए जाना जाता है, ठीक है। और गिर, गिरवन कहाँ पे? ये भी हमारा गुजरात में ही है, ठीक है। चलें आगे, 41 का राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक। सारा डिटेल से मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। सांद्रिक सल्फ्यूरिक एसिड के भंडारण के लिए सबसे उपयुक्त पात्र कौन सा है? जो हमारा सल्फ्यूरिक एसिड होता है, जिसका फार्मूला क्या होता है? एच टू एस ओ फोर, ठीक है, एच टू एस ओ फोर जिसको बोलते हैं। इसका उपयोग हम लोग बैटरी में करते हैं, जो हमारी बैटरी होती है कार की बैटरी में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। किसकी? कार की बैटरी में इसका यूज किया जाता है, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड का। इसका जो है तांबे के पात्र में, एल्यूमिनियम के पात्र में, कांच के पात्र में या मिट्टी के पात्र में, किस में इसका भंडारण किसमें करते हैं, ये चीज़ें हमसे पूछा सल्फ्यूरिक अम्ल का, बताइए। तो इसका जो हम लोग कांच के पात्र में करते हैं, ठीक है। चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप बयालीस बताएंगे। कारक अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह था। अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? तो ये हमारा कौन सा था? रोहिणी था, भास्कर था, एप्पल था या आर्यभट्ट था, कौन सा था? अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला अंतरिक्ष कौन है बताइए, इसको बताइए फटाफट। अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा है बताइए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 42 का, तो इसका राइट आंसर सी आ जाएगा, आर्यभट्ट था। कब भेजा गया था? 1975 में भेजा गया था, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43 बताइए। कह रहा कि कौन सा राज्य नक्सलवाद प्रभावित नहीं है, मतलब नक्सलियों से कौन सा राज्य प्रभावित? महाराष्ट्र, गोवा, झारखंड या छत्तीसगढ़। झारखंड में भी नक्सल, नक्सलवादी पाए जाते हैं, महाराष्ट्र में भी पाए जाते हैं। तो गोवा हमारा एक ऐसा है, गोवा वाले बीच पर जहाँ लोग घूमने जाते हैं वहाँ पे नक्सलवादी, नक्सलवाद प्रभावित नहीं है, ठीक है। गोवा में क्या है? सिविल संहिता आर्टिकल जो है, आर्टिकल 44 में हमारा क्या है? सिविल संहिता है, ठीक है, सिविल, सिविल कोर्ट है, ठीक है। सिविल संहिता, संहिता लागू कहाँ पे है? ये पहला राज्य हमारा कौन सा है? सिविल संहिता कौन सी? गोवा में। कहाँ पे लागू है? गोवा में, इसको भी याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 44 क्या कह रहा है कि विधानसभा असेंबली में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा? जीएसटी, जीएसटी सबसे पहले कहाँ पे लागू हुई थी इसको बताना है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? Good service tax, goods service tax. यह सबसे पहले कहाँ पे लागू हुई थी और कब लागू हुई थी? एक जुलाई, एक जुलाई 2017 को, एक जुलाई 2017 को सबसे पहला राज्य कौन सा बना था? तो हमारा कौन सा था? असम राज्य था। कौन सा था? असम राज्य था। कौन सा था? असम राज्य था, ठीक है।
यही असम राज्य में हमारा कौन सा काजी काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा नेशनल पार्क पाया जाता है, जिसे एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है, एक सींग वाले गैंडे के लिए, ठीक, एक सींग सींग वाला गैंडा, ठीक, एक सींग वाला गैंडा भी यहीं पे पाया जाता है, एक सींग वाला गैंडा भी यहीं पे पाया जाता है, ठीक। असम की राजधानी कहाँ पे है? तो दिसपुर है। असम की राजधानी कहाँ पे है? दिसपुर है। इसी असम में हमारा जो है water water national highway, water national highway हमारा कहाँ है? दूसरा है सादिया से धुबरी के बीच में, सादिया से धुबरी के बीच में, ठीक है। यही इसी असम में हम जो है, इसी असम में कामाख्या मंदिर है। कौन सा? कामाख्या मंदिर है, कामाख्या मंदिर है, कामाख्या मंदिर है, जिसमें किसकी पूजा की जाती है? तो यहाँ पे योनि की पूजा की जाती है। कामाख्या मंदिर है, ठीक। कहाँ? कामाख्या मंदिर कहाँ पे है? असम में। बहुत पूछता है, बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, ठीक है। और इसी असम में जो है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, कौन सा है? माजुली नदी द्वीप है, ठीक है। किस नदी पे बना हुआ? ब्रह्मपुत्र नदी पे बना हुआ। किस नदी पे बना हुआ? ब्रह्मपुत्र नदी पे बना हुआ, ठीक। किस नदी पे बना हुआ? ब्रह्मपुत्र नदी पे बना हुआ। याद रखिएगा, माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस नदी पे? ब्रह्मपुत्र नदी पे बना हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। भूपेन हजारिका पुल भी इसी पे, इसकी सहायक नदी लोहित जो है, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी लोहित पे भूपेन हजारिका पुल भी बना है, ठीक। ये सारी चीज़ें बिट डिटेल के साथ मैंने यहाँ पे बताया, आप लोग याद रखिएगा। राइट आंसर हमारा क्या जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखिए क्या कह रहा, एक मार्क है, एक मार्क है, एक मार्क क्या है? अंडे के उत्पादन के लिए सहकारी संस्था है, एक विनियमित कृषि बाजार है, एक कृषि भूमि विकास बाजार है, एक वस्तु के लिए गुणवत्ता की स्टाम्प है। तो एक गुणवत्ता जो एक मार्क हम किस पे, जब वस्तु क्या होती है उसकी गुणवत्ता अच्छी होती है तो उस पर हम लोग क्या लगते हैं, स्टाम्प लगाते हैं एग मार्क का, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी पार्ट इसका भी सत्य हो जाएगा, ठीक है। पैंतालीस का भी क्या होगा? डी होगा। आइए चलते हैं question number next, question number आप बताएंगे फोर्टी सिक्स। कह रहा है सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग सौर कुकर को गर्म करता है, ठीक है। सौर कुकर जो होता है उसको गर्म, परावैज्ञानिक, लाल प्रकाश, अवरक्त या अंतरिक्ष, बताइए कौन सा गर्म करता है? तो फोर्टी सिक्स का अवरक्त किरणें जो है क्या करती हैं, सौर कुकर को क्या करती हैं, गर्म करती हैं। तो सूर्य के प्रकाश में, सूर्य, सूर्य के प्रकाश में सबसे ज़्यादा कौन सी, सूर्य में जो जो होता है उसमें, सौर्य में जो सूर्य होता है उसके अंदर सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन प्लस हीलियम पाया जाता है, हाइड्रोजन प्लस हीलियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? हाइड्रोजन प्लस हीलियम पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन क्या करा, समाजवादी चिंतक, समाजवादी चिंतक, चिंतक निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में समानता के अधिकार को बढ़ाने की वकालत करते हैं? राजनैतिक, आर्थिक क्षेत्र, सामाजिक क्षेत्र या विधिक क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर आप लोग बताइए फोर्टी सेवन का कौन सा सत्य हो जाएगा? तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आर्थिक क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? आर्थिक क्षेत्र में, ठीक है, आर्थिक क्षेत्र में। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट बताइएगा, L P G, L P G, ठीक है, एल पी जी, इसका फुल फॉर्म होता है liquid petroleum gas, liquid petroleum gas, ठीक है। यह क्या होता है? कच्चा तेल होता है, फिर इसका शोधन किया जाता है, ठीक है। सबसे पहला कुआं कहाँ पे लगाया गया था भारत में? भारत का सबसे पहला तेल, तेल शोधन कुआं कहाँ पे लगाया गया था? माकुम। माकुम ये कहाँ पड़ता है? ये भी हमारा असम में पड़ता है, ठीक है, असम में पड़ता है। सबसे बड़ी रिफाइनरी इस समय कहाँ पे है? मुंबई हाईवे में। इस समय वर्तमान में मुंबई हाई जो है, हाई हाई यहीं पे हमारा सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना है, तेल शोधन कारखाना है। तो एलपीजी में कौन सा गैस पाया जाता है इसको बताना है। मीथेन और ब्यूटेन पाया जाता है, मीथेन और इथेन पाया जाता है, प्रोपेन और ब्यूटेन, प्रोपेन और मीथेन। बताइए 48 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी पार्ट आ जाएगा, प्रोपेन और ब्यूटेन पाया जाता है। जो सिलेंडर होते हैं जिसमें हमें स्मेल आती है जब गैस निकलती लीक होती है, तो उसमें कौन सी गैस के कारण जो स्मेल आती है वो कौन सी गैस की होती है? तो क्या आती है? मरकेप्टन रहती है। क्या होती है? मरकेप्टन रहती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 49 क्या करा कि प्राकृतिक परिवेश संदर्भित करता है। जो हमारा प्राकृतिक परिवेश है वह क्या संदर्भित करता है? वातावरण में, वन में वातावरण को, वन, वन में पौधों तथा पशुओं को, किसी क्षेत्र के वातावरण को, कोई वन, झील या महासागर को, मानव गतिविधि द्वारा अविक्षुब्ध किसी क्षेत्र के ग्रामीणों, जीव अथवा जीव अथवा निष्प्राण वस्तु या कारक को। बताइए उनचास का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो उनचास का राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे पचास। क्वेश्चन नंबर पचास क्या करा कि राज्यों, राज्यों और वहाँ मुख्यतः मनाए जाने वाले उत्सवों के निम्न संयोजन में से कौन सा सही नहीं है? राजस्थान गणगौर तीज मनाया जाता है, महाराष्ट्र गणेश चतुर्थी मनाई जाती है, बिल्कुल सत्य है, महाराष्ट्र में गणेश चतुर्थी मनाई जाती है। उत्तर प्रदेश में कृष्ण जन्माष्टमी, गुजरात में दुर्गा पूजा ना मनाया जा करके कहाँ पे मनाया जाता है दुर्गा पूजा? तो वेस्ट बंगाल में मनाया जाता है। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में मनाया जाता है। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल, ठीक है। कहाँ पे मनाया जाता है? वेस्ट बंगाल। दुर्गा पूजा कहाँ पे मनाया जाता है? याद रखिएगा वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और यहाँ की सीएम कौन है? तो ममता, ममता बनर्जी जी हैं। कौन है? ममता बनर्जी जी हैं। कौन है? ममता बनर्जी जी हैं, ठीक है। यहीं पे जो है under water metro, under, under water, water metro, ठीक है, अंडर वाटर मेट्रो चलाई गई है। मेट्रो चलाई गई किस नदी पे चलाई गई है? तो हुगली नदी पे चलाई गई है, हुगली नदी पे चलाई गई। यह किसकी वितरिका है? तो यह गंगा नदी की क्या है? वितरिका है। किसकी वितरिका है? गंगा नदी की वितरिका, मतलब गंगा की एक क्या है? शाखा है। गंगा की क्या है? एक शाखा है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो वेस्ट बंगाल राजधानी कहाँ है? कोलकाता है, ये भी याद रखिएगा। चलें आगे, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 51 बताएंगे आप लोग। 51 क्या कह रहा है? 51 कह रहा है कि भारत रत्न पाने वाले पहले गैर भारतीय हैं। भारत रत्न पाने वाले पहले गैर भारतीय कौन है? Martin Luther King, Mother Teresa, Khan Abdul Ghaffar Khan, Zubin Mehta. तो कौन है? मदर टेरेसा या खान अब्दुल गफ्फार खान जी हैं। तो कौन है? खान अब्दुल गफ्फार जी हैं। कौन है? खान अब्दुल गफ्फार खान जी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा? 52। 52 क्या करा कि संविधान का प्रारूपण पूरा हुआ था। संविधान का जो है प्रारूपण पूरा हुआ था कब? छब्बीस, छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ को क्या हुआ था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा जो है क्या हुआ था, हमारा संविधान बन करके क्या हुआ था, तैयार हो गया था। क्या हो गया था, बन करके तैयार हो गया था। इस जो हमारी प्रारूप समिति थी, प्रारूप समिति द्वारा इसका निर्माण, प्रारूप समिति समिति द्वारा इसका तैयार किया गया था। इसमें कितने सदस्य थे, तो 7 सदस्य थे। टोटल कितने प्रारूप समिति में सदस्य कितने थे, 7 थे। भीमराव बी आर अंबेडकर साहब क्या थे, इसके अध्यक्ष थे। We are Ambedkar साहब क्या थे, इसके अध्यक्ष थे। ये भी याद रखिएगा, we are Ambedkar साहब क्या थे, इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, क्या थे, अध्यक्ष थे। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा, 52 का, तो 52 का राइट आंसर सी आ जाएगा। ठीक है, क्या आ जाएगा, सी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53, फ्रंटल वर्षा किस कारण होती है, बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फ्रंटल वर्षा जो होती है, फ्रंटल वर्षा किस कारण होती है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है 53 का। तो इसका क्या आ जाएगा, चक्रवाती गतिविधियों के कारण ये हमें फ्रंटल वर्षा होती है। किसकी, जब चक्रवाती गतिविधियां होती हैं तो इसमें क्या होता है, फ्रंटल वर्षा होने का कारण रहता है। ठीक है, आ जाइए क्वेश्चन नंबर 54 बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर 54 क्या कह रहा है कि झूम कृषि, झूम कृषि कहाँ की जाती है, झूम कृषि कहाँ की जाती है। झूम कृषि का क्या होता है, इसमें जो है, इसमें, इसमें लोग क्या करते हैं, इसमें जो है उत्तर पूर्व वाला जो हिस्सा होता है यहाँ पे की जाती है। भारत में जो उत्तर पूर्वी वाले, जैसे हमारा नागालैंड हो गया, असम, इन सब क्षेत्रों में किया जाता है। यहाँ पे लोग क्या कहते हैं, जो वन होते हैं उनको जला करके वहाँ पे कृषि करके फिर जो, जो अनुपजाऊ हो जाती है फिर वहाँ के छोड़ के दूसरी जगह चले जाते हैं, इसे बोलते हैं झूम कृषि बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप 55 बताएंगे। 55 क्या कह रहा है कि पर्वतों के उन प्राकृतिक अंतरालों को क्या कहा जाता है जो मार्ग बना देते हैं, जो क्या बना देते हैं, मार्ग बना देते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, दर्रा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, दर्रा या पासेस बोलते हैं। जैसे नाथुला दर्रा हमारी क्या हो गई, नाथुरा, नाथुला दर्रा। ठीक है, नाथुला दर्रा ये हमारी कहाँ पे पड़ती है, जो नाथुला दर्रा है यह हमारी जो सिक्किम में पड़ती है। कहाँ पे, सिक्किम में पड़ती है, सिक्किम में। सेला दर्रा, सेला दर्रा, ठीक है, सेला दर्रा, सेला दर्रा ये हमारी कहाँ पे पड़ती है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है। ठीक, कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पड़ती है, अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है। ठीक, कहाँ पड़ती है, अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है। कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है। ठीक, सेला दर्रा हो गया। शिपकिला, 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 शिपकिला दर्रा, शिपकिला कहाँ पड़ती है, हिमाचल प्रदेश में पड़ती है। शिपकिला कहाँ पड़ती है, हिमाचल प्रदेश। यहीं से हमारी सतलज नदी क्या करती है, इंटर करती है। ठीक है, शिपकिला दर्रे से ही। और बताइए, माना नीति, माना नीति, माना नीति, लिपुलेख, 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 किंगरी विंगरी, ये सभी हमारी कहाँ पड़ती है, उत्तराखंड में पड़ती है। ये सभी हमारे पासेस हैं, जो बड़े बड़े पहाड़ होते हैं इनको काट के बनाया जाता है ताकि हम उस साइड जा सकें। नाथुला दर्रा सिक्किम में, नाथुला जेलेपला भी हमारी कहाँ पड़ती है, सिक्किम में। सेला जो हमारी अरुणाचल, रोहतांग कहाँ पे पड़ती है, रोहतांग भी हमारी हिमाचल प्रदेश में ही पड़ती है। ठीक है, ठीक। खारदुला, खारदुला दर्रा कहाँ पड़ती है, तो ये हमारी लद्दाख में पड़ती है। शिपकिला कहाँ, हिमाचल प्रदेश में। माना नीति लिपुलेख कहाँ पे, किंगरी विंगरी में। ठीक है, ये कहाँ पे, किंगरी विंगरी, ये सभी हमारी उत्तराखंड में। ठीक, चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 बताएंगे। 56 क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ी गलत है, कौन सा जोड़ी क्या है, गलत है। ठीक है, कौन सा जोड़ा क्या है, गलत है।
इसको बताइए। बाबर बनाम संग्राम सिंह, शेरशाह शेरशाह बनाम हुमायूं, चंगेज खां बनाम अलाउद्दीन खिलजी, अकबर बनाम हेमू, ठीक है। 56 का बताइए, 56 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, चंगेज खां बनाम अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, ये हमारा गलत है। नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे 57। 57 क्या करा है कि निम्नलिखित में से किस देश में लोग संविधान का संशोधन करने में भाग लेते हैं? संविधान संशोधन करने में जो वहाँ का संशोधन किया जाता है तो वहाँ की जनता क्या करती है, उसमें पार्टिसिपेट करती है। तो फ्रांस में, इंग्लैंड में, स्विट्जरलैंड में, यूएसए में, बताइए 57 का। तो 57 का राइट आंसर सी आ जाएगा, स्विट्जरलैंड, ठीक है, आ जाएगा स्विट्जरलैंड हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर 58 बताइए, फटाफट अब करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश में हाल हाल ही में बुद्ध की मूर्तियों को विरूपित किया गया है और हटाया गया है? बताइए बुद्ध की मूर्ति को क्या किया गया, हटा दिया गया, पाकिस्तान से, टर्की से, अफगानिस्तान से या ईरान से? 58, तो 58 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी, अफगानिस्तान से हटाया गया, ठीक है, अफगानिस्तान से क्या किया गया, हटाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 बताइए, काका पुलिस स्मरणोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? जो पुलिस के स्मरण उत्सव कब मनाया जाता है इसको बताएंगे 59 का। तो 59 का सी, 21 अक्टूबर को हम लोग पुलिस स्मरणोत्सव मनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? सेवानिवृत्त सिविल सेवक, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, तो यही हमारा क्या होना चाहिए, सही हो जाना चाहिए। तो 60 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी होगा या बी होगा? जो राष्ट्रपति द्वारा क्या होता है, मनोनीत होता है वो होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 61। 61 क्या कह रहा है, कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है। तो हम लोग जो कंप्यूटर की स्मृति होती है उसको किसमें, बिट्स में, बिट्स द्वारा, ठीक है। एम्पियर में तो धारा मेजर करते हैं, वोल्ट्स में तो वोल्टेज, ठीक है, ये हमारा राइट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 62 बताएंगे, कह रहा है कि संसद किसके माध्यम से सार्वजनिक व्यय का नियंत्रण रखती है? जो संसद होती है, जो सार्वजनिक व्यय होता है, इसका नियंत्रण किसके द्वारा, कैग द्वारा, जिसको बोलते हैं सीएजी, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर आप 63 बताएंगे, मिश्रित अर्थव्यवस्था किसका उल्लेख करती है? भारी कुटीर कृषि के साथ साथ कुटीर उद्योग एवं संवर्धन का, बताइए 63 का। तो 63 का आगे चलते हैं, आगे भी हमारे दो ऑप्शन है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों का, बिल्कुल सही है, ठीक है। सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र दोनों का हमारी मिश्रित अर्थव्यवस्था कहाँ पे, हमारी इंडिया में कैसी अर्थव्यवस्था है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है। क्वेश्चन नंबर 64 बताएंगे, भारत का संविधान अपना प्राधिकार किसे प्राप्त करता है? भारत भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस से समाज के सभी वर्ग के लोगों द्वारा, प्रतिनिधि संविधान सभा द्वारा, भारत की जनता द्वारा, राष्ट्रपति और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, बताइए किसके द्वारा करता है? तो भारत की जनता यहाँ की क्या है, सर्वोच्च है, ठीक है, जनता क्या है यहाँ की, सर्वोच्च है। नेक्स्ट, मांग लोच किस वस्तु की मांग की गई मात्रा की किससे प्रति अनुक्रियाशीलता को मापती है? तो बताइए, वस्तु की कीमत में परिवर्तन, प्रतिस्थापित वस्तु की कीमत में परिवर्तन, या फिर पूरक वस्तु की कीमत में परिवर्तन, या संयुक्त उत्पाद के परिवर्तन में कीमत में परिवर्तन। राइट आंसर बताएंगे 65 का, तो ये हमारा ए पार्ट हो जाएगा, वस्तु की कीमत में परिवर्तन, वस्तु की कीमत में परिवर्तन। शून्य काल किसका विवेका अधिकार होता है? शून्य काल किसका विवेका अधिकार होता है? तो शून्य काल जो होता है वह स्पीकर का विवेका अधिकार होता है। ये वर्तमान में स्पीकर कौन है? ओम बिरला जी हैं। कौन है? ओम बिरला जी हैं। कौन है? ओम बिरला साहब में, ठीक है। कौन सी लोकसभा चल रही? तो सत्रहवीं लोकसभा चल रही। कहाँ से सांसद हैं ओम बिरला साहब? ये हमारे जो कहाँ से हैं? तो राजस्थान के कोटा से हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 67 बताएंगे, निम्नलिखित में से क्या अर्थशास्त्र में आर्थिक कार्यकलाप नहीं होता? आर्थिक कार्यकलाप नहीं होता है, क्रियाकलाप नहीं होता, ठीक है। बताइए क्या नहीं होता? अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों को कॉलेज में पढ़ाया जाना, अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों को कोचिंग संस्था में पढ़ाया जाना, अध्यापक द्वारा घर में अपनी पुत्री को पढ़ाया जाना, अध्यापक द्वारा सर्व शिक्षा अभियान स्कीम के तहत विद्यार्थियों को पढ़ाया जाना। बताइए क्वेश्चन नंबर आप लोगों का कौन सा था? क्वेश्चन नंबर आप लोगों का 67 था, ठीक है। 67 का राइट आंसर सी हो जाएगा, अध्यापक द्वारा अपने घर पे पुत्री को पढ़ाया जाना, ये उसका कार्यकलाप नहीं होगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप 68 बताएंगे, नियत लागत निम्नलिखित में से क्या नियत लागत नहीं है? बताइए। प्रशासनिक स्टाफ का वेतन, फैक्ट्री भवन का किराया, संपत्ति कर, या फिर विद्युत प्रभार। इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये है हमारे इको से हैं, Economic से, तो क्या हो जाएगा? विद्युत प्रभार हमारा नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, निम्नलिखित में से किस देश का सबसे बड़ा कानून बताइए। देश का सबसे बड़ा क्या? भारतीय दंड संहिता है। क्या है कि सिविल कोर्ट है कि भारतीय दंड संहिता? बताइए। आईपीसी है कि सीआरपीसी है? बताइए कौन सा इसका? 69 का, तो 69 का बी पार्ट होगा। सॉरी सॉरी सबसे बड़ा कानून की बात किया ना, यहाँ हमारा संविधान भी है, मैंने देखा नहीं, ठीक है। भारत का संविधान इसमें सबसे सबसे बड़ा है, 79 का नहीं, हाँ बी पार्ट। चलिए आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, बस ये लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। तो आप बताएंगे आपके कितने क्वेश्चन जितने कराए गए हैं इसमें से आपके कितने सही हुए हैं, ठीक है। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्त मित्र सभी में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।